नमस्कार, आपके साथ मैं हूं Pooja Parmar. आप देख रहे हैं the fact India. मुख्यमंत्री का पद मुझे नहीं छोड़ना चाहता, एक बार फिर से सरकार बनेगी और जनता सेवा का मौका देगी। ये सब कहने वाले सीएम ashok gehlot तब कांग्रेस अध्यक्ष बनना चाहते हैं। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री ashok gehlot ने भविष्य में कांग्रेस अध्यक्ष बनने की इच्छा जाहिर की है और साथ ही गहलोत ने sachin pilot को केंद्रीय मंत्री बनाने में सहयोग करने का फिर से दावा किया है। कांग्रेस अध्यक्ष बनने के सवाल पर गहलोत ने कहा कि कांग्रेस अध्यक्ष कौन नहीं बनना चाहता, ये पद काफी प्रतिष्ठा वाला है। हालात ऐसे बने कि मैं कांग्रेस अध्यक्ष नहीं बन पाया। ये गलत धारणा है कि मैं सीएम बने रहना चाहता था और इसीलिए पद नहीं छोड़ा और कांग्रेस अध्यक्ष नहीं बना। सोनिया गांधी जानती हैं कि सच्चाई क्या है। अंग्रेजी अखबार को एक दिए गए इंटरव्यू में गहलोत ने कहा कि मैं इस मामले में और ज्यादा गहराई में नहीं जाना चाहता, हम सबको मिलकर चुनाव लड़ना है। हालांकि कांग्रेस अध्यक्ष बनना चाहूंगा क्योंकि ये 10 गुना ज्यादा अच्छा होगा और ये सीएम से बहुत बड़ा पद है। अगर आज मौका मिलता है तो मैं कांग्रेस अध्यक्ष बनना चाहूंगा। पायलट से जुड़े सवाल पर गहलोत ने कहा कि जब sachin pilot केंद्रीय मंत्री बने तब मैं उनका सहयोग करता था। उस समय हमने राजस्थान में 25 से 20 सीट जीती थी। जब मुझसे पूछा गया कि राजस्थान से किसको केंद्र में मंत्री बनाए तो मैंने sachin pilot का नाम सुझाया था, क्योंकि पायलट गुर्जर समुदाय से ताल्लुकात रखते हैं और उसी समय वसुंधरा राजे सरकार ने आंदोलनकारी गुर्जरों को गोलियों से भुनवा दिया था। ये मेरी जिम्मेदारी थी कि दिल्ली में मेरे राज्य के पक्ष में बोलता। उस वक्त गुर्जर और मीणा समुदाय के बीच में जबरदस्त तनाव था, उसे शांत करने के लिए मैंने sachin pilot का नाम लिया। सचिन ने मुझे इसके लिए कॉल भी किया था, तब मैंने उन्हें कहा था कि मैं पहले ही आपकी सिफारिश कर चुका हूं। मैं जनहित में राजनीति करता हूं और मेरी डिक्शनरी में कभी भी दुश्मनी नाम का शब्द नहीं है। गहलोत के इन बयानों से साफ लग रहा है कि उन्हें कहीं ना कहीं यह आभास हो गया है कि इस बार मुख्यमंत्री बनने का मौका उन्हें नहीं मिलेगा और इस वजह से अब वे कांग्रेस अध्यक्ष पद की बातें कर रहे हैं और पायलट की तारीफें करने लगे हैं। आपको क्या लगता है, कमेंट करके जरूर बताएं। बने रहें the fact India के साथ। ताजा खबरों के लिए विजिट करें the fact India की वेबसाइट और डाउनलोड करें the fact India app.